तो आज का हमारा टर्म है सेल कॉंट्राक्ट सेल कॉंट्राक्ट यानिकी ऐसा कॉंट्राक्ट जिसके अंदर सेल से रिलेटेट सारी terms and conditions लिखी गई होती है एक contract के अगर हम बात करें जब हम एक sale contract की बात कर रहे हैं तो उसमें दो parties होती है पहली party जिसे हम seller कहते हैं या फिर उसे हम vendor कहते हैं और दूसरी party जिसे हम कहते हैं purchaseer या फिर हम उसे wendy कहते हैं तो इन दो parties के बीच में एक proper agreement होता है जहां पर यह return form में लिखा जाता है कि क्या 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 terms and conditions होगी एक contract क्या क्या details होगी एक property सब कुछ जो है वो इसी agreement के बीच में लिख दिया जाता है तो इसी को हम कहते हैं sale contract